तो कश्मीर में पत्थर बाजों को हवाला फंडिंग को लेकर NIA की जाच में बड़ा खुलासा हुआ है NIA सूत्रों के मताबिक कश्मीर में अलगाव वादियों को हवाला के जरिये पैसा भीजे जाने का दिल्ली कनेक्शन सामने आया है सूत्रों के मताबिक पुरानी दिल्ली के बल्ली मारान और चांदनी चौक के हवाला उपरेटर के जरिये श्री नगर में अलगाव वादियों को पैसे भीजे जा रहे थे NIA को इस मामले की जाच में कई एहम सुराग भी मिले है NIA की पांच सदसिय टीम अलगाव वादियों को हवाला के जरिये पैसे भेजने के मामले की जाच के लिए श्री नगर में मौजूद है और कई चौकारे वाली बातें भी सामने निकल कर आई हैं कैसे दिल्ली का भी कनेक्शन इससे जुड़ा हुआ है बल्ली माराण, चांदनी चौक ये वो जगे जहां से हवाला का कारूबार अलगाव वादियों के लिए किया जाता था पैसा भीज़े जाते थे तो हाला कि ये बात बीच बीच में मिशा सामने आती रही थी कि क्या हवाला के जरीए फंडिंग होती है नाईय को और आप कई एहम सबूत नाईय की टीम के पास हैं जो श्रीनगर में मौजूद हैं लेकिन कौन-कौन लोग हैं जो शामिल हैं और हवाला के जरीए इस तरह से पैसा पहुचाया जा रहा था अलगाव वादियों तक ये भी एहम हो जाता है ये पूरा नेटवर्क कैसे काम कर रहा था क्योंकि वो जगह ट्रेस आउट हुई है जहां से ये पूरा खेल खेला जा रहा था तो आईए आपको बताते हैं कि पत्थर बाजों तक पाकिस्तान से श्रीनगर कैसे पहुचता है पैसा कैसे श्री नगर पहुंचता है पैसा पाकिस्तान से सौधी अरब भीजा जाता है पहले पैसा पिर सौधी अरब से हवाला के जर्ये बांगलादेश भीजा जाता है ये पैसा बांगलादेश से हवाला के जर्ये श्री लंका भीजा जाता है ये पैसा और श्री लंका से हवाला के जर्ये दिली भीजा जाता है पुरानी दिली से श्री नगर इसके बाद भीजा जाता है ये पैसा पंजाब हिमाचल प्रदेश के कुछ व्यापारी भी इस रैकेट में शामिल है तो बल्ली मारान और चाननी चौक के हवाला और ऑपरेटर श्री नगर ये पैसा भीजते है श्रीनगर में पत्थरबाजों को ये पैसा दिया जाते हैं और इसलिए हो जाता था सवाल कि आखिर ये पैसे आ कहां से रहे हैं कि पत्थरबाजों को जो पैसे दिये जा रहा हैं पत्थर भेकने के लिए उसका कनेक्शन सीधा सीधा हवाला से जुरता है और कहां कहां से कैसे कैसे फंडिंग की जा रही है ये NIA की जाश में सामने आ रहा है तो इसे रक्षा विशेशग्यू का कहना है कि अलगाव वादियों पर सरकार को काफी पहले ही कारवाई करनी चाहिए थी देश से पैसा लेकर देश की ही खिलाफ कारवार करने वालों पर कड़ी कारवाई कर एक बड़ा सबक सिखाना चाहिए देश द्रो है देश द्रो के लिए उनके बाहरते पैसा आ रहा है और अब हम सोच रहे हैं कि उनके खिलाफ कारवाई करी जाए ये तो बहुत पहले से कारवाई कर जानी चाहिए थी ये क्यों हम इसको इस पे चूग गए खैव देर आए दुरस्ता है अब अगर कारवाई इस पे हो रही है तो एक दम से जिसको एक्जेम्टरी कारवाई कहते हैं इनका एबसलूटली उधारन बना देना चाहिए ताकि कोई और देश दुरो की तरफ न बढ़े और अगर पीस लानी है शांती लानी है कश्मीर वैली में और हिंदोस्तान को ये प्रूब करना की कश्मीर हमारा है तो सबसे पहले भारत का कानून वहाँ पे सही डंग से लागू करिए ताकि जितने जो भारत देश के खिलाफ है तो देश दुरो कर रहे हैं उनको उच्चत कारवाई और उच्चत सजा मिले चाहे कोई जिन्नों ने भी कोई भी गलती करी है फंडिंग में वो पकड़े जा रहे हैं तो हुरियत को भी पहले तो हमने तो दोड़ा दिखाया था कि वो भारत के लिए बातशीत करेंगे कश्वीर में लेकिन उन्होंने हवाला से पैसे लेके भारत के खिलाफ कारवार किया है अब आर्मी को भी पता चल गया यह नहीं हो सकता तो अलगावादियों के हवाला केनेक्शन के खुलासे के बाद जहां बीजेपी यह कह रही है कि सरकार देश द्रोहियों पर सक्ति करेगी तो दूसरे तरफ विपक्शी दलो का कहना है कि सरकार बाते करने के बजाए आक्शन करके दिखाये पाकिस्तान तो यही करते रहा है और दूसरे लोग भी करते है तो अब सवाल यह है कि जो बोस्ट कर रहे थे माननी प्रधान मंतरी जी कह रहे थे बड़ी बड़ी बात कि हमने डी मोनेटाइजेशन करके और कमर तोड़ दी उगरवाद की और दसत गर्दी की वो कहा हुआ तो सवाल यहां तो रिजल्ट न चाहिए यहां तो रिजल्ट नहीं आ रहा है बाते तो की जा रही है जाच होगा और क्या होगा नतीजा क्या निकल रहा और मनीश है हमारे साफ जादा जानकारी देने के लिए मनीश एनाईय की जाच में बहुत एहम बाते सामने निकल कर आई है यह क्या जाच में यह भी पता लग पाया है कि जो यह तमाम लोग है वो कौन है इनको कैसे अब घेरा जाएगा क्या कुछ आप आगे किया जाएगा दिखें एनाईय ने तमाम जो इंपूट्स एंगिलेंस के इंपूट्स है उनके अपनी इंगिलेंस है और उन्होंने दिल्ली के पुरानी दिल्ली के कुछ ऐसे हवाला उपरेटर्स की पहचान कर ली है जो कश्मीर में अलगावादियों को पैसे बिज रहते है और एक बहुत पहचान हो जाने के बाद आवियस है कि उनके खिलाब और एविजनसी कठे कर रही है नाईय और उनको पुस्ताज के लिए बुलाए जाएगा पांच लोगों के नाईय के टीम कश्मीर में इस लक्त है श्री नगर में वहाँ पर भी रिजनसी कठे किया जा रहा है और श्रताब जानते हैं कि जब तक फंडिंग पर पूरी तरीके से ब्रेक नहीं लगता जब तक कश्मीर और पत्थबादी नहीं रुकेगी और पाकिस्तान का लिंक है उसको पूरी तरीके से काटने की कोशिस हो रहे है कि किसी तरीके से इन अलगावादियों के पास पैसा नाज़ाचा है वो पाकिस्तानी हाई कमिशन से दिली से पैसे कैई बार जाते थे बंगलादेश और शिरलंगा के जरीए की हवाला अपरेटर के जरीए दिल्ली पैसे पहुंच रहे हैं यहां से तमाम वेपारी हैं जो कश्मीर से पंजाब में हिमांचर प्रदेश में आते जाते रहते हैं और वो पैसे च्छुपा के ले जाते हैं तो उन सारे लोगों की बक पहले भी अगर इस पर गंबीरता से ध्यान दिया जाता तो आज इस थितिया यहां तक ना पहुंचती है बिल्कुल पहले इस लेवल के कभी निवस्टिकरिशन नहीं होई इस इंडिविजियल जो पैसे ले जाते तो उनको पखला जाता ता यह नहीं कभी कोशिश की जाती कि पैसा कहां से ला रहा है और कहां को जा रहा है अलाकि निया ने पहले भी चार्शीट इसमें फाइल की हुई है एक और केस में उन्होंने हिजबुल और हवाला का लिंग निकाला था लेकिन वो सारे चोटे अलगावादी थे और यहां अगर आप देखे तो हाफिस करनेक्शन है तमाम बड़े अलगावादी कनेक्शन जाहिर इसका रिजल्ट जरू पॉस्टिफ दिखेगा बिल्कुल मनिश चलिए आप से आगे अपडेट लेंगे जानकारी देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद तो एनाइए की पांस अदस्यों की टीम जो श्री न चान्नी चौक यहां पे कई ऐसे कारुबारी हैं जो हवाला कारुबार में लिप्त बताय जा रहे हैं और आप इनके खिलाफ सबूत भी जुटाय जा रहे हैं एनाइए की ओर से तो कई बार फंडिंग शुलंका से होते हुए भी वो पैसा पहुचाया गया दिल्ली बांगल पूर्वी दिल्ली के लोग पिछले तीन दिनों से गंदिगी में जीने को मज़ूर हैं पूर्वी दिल्ली नगर निगम के सफाई करमचारियों के हर्ताल का अज तीसरा दिन है हर्ताल के कारण पूर्वी दिल्ली के सडकों पर कच्रा फैला हुआ है निर्मार विहार इलाक पूरा हाल बुरा हुआ है अब आम जंता को और पर परिशान होना पड़ेगा अब यह सरकार को करना अभी कैसे समझोता है करा है वो अपने करमचार्यों को उनको समालना है ना अभी कैसे नहीं निवासी के तो यह जिए गंदगी से निजात मिले वो तो कोई है नहीं अब नहीं नहीं और पर फार कि वो चल रहा है उनका कैसे सौल करना आप उनको करना से आम जंता ही पूरी परशान हो रही है यहां से ट्राविक देखना कभी जाम लगए शाम को रभी जाम होरा सब कूडा घर मेमारियां कभी पूरा है यह भीमारिया आस पार देंगू सब मच भूलते हैं यहां पर दिस बिइमारिया तो यहां बूस फुर जाता है और जब साथ करो स town रहा इन ay drug רफ वी इन ऑनने के टाइम में बीडरा पुरा रोट अपने रहता है उसकी दिक्कत हो उती और यहां से니다 प्रूर स्टेशन तक इसकी समेलाती रहती है हम लोग अगर यहां अंदर है तो हम लोग फे घर तक यहां किसमेलाती है और यह पूरा सालों का साल यहां पर इसे ही पड़ा रहता है कभी भी एचीज चेज नहीं पर शूरू भी नहीं हुए और इस तरह तहाल हो गया क्योंकि करमचारों की स्ट्राइक से पूरवी दिल्ली में हालात किस कदर बद्दर हो चुके हैं इसका जाइजा लिया एंडी 24-7 रिपोर्टर ने एंसीडी चुनावों के बाद दिल्ली के ज्यादतर वाड्स में पार्शदों के चेहरे तो जरूर बदल गए लेकिन नहीं बदली दिल्ली की तस्वीर इस वक्त हम पूरवी दिल्ली के निद्माण विहार इलाके में हैं और MCD की स्ट्राइक का आज 30 रा दिन है और जिस तरह से तस्वीरे ये बता रही है कि कच्रा जो है उसने अब पूरी सड़क पर कबजा करना शुरू कर दिया है और इस कच्रे की बज़ा से जो सड़क है वो सिमट कर आधी हो गई है लोगों को खासे दिक्कते हो रही है लगातार जिस तरह से देंगो और शिकुन दुनिया के मामले सामने आने वे लगे हैं उसके बाद इस तरह का कच्रा और इससे होने वाले बिमारी दिल्ली के लिए एक बड़ी मुसीबत बन गई है और यहां पर जो लोग हैं वो लगातार परिशान नजर आ रहे हैं क्योंकि इस कच्रे की वज़ा से सड़कादी हो गई है और जिस तरह से दिन आगे बढ़ता है पी कार्स में यहां पर जान भी लगने लगता है और लोग बहुत परिशान हैं और यहां पर जिस तरह से तस्वीरे यह बता रही हैं कि जो पूरा कच्रा है वो सड़क पर बाहर आ चुका है और कोई इसको देखने वाला नहीं है क्योंकि MCD के जो करमचारी हैं EDMC के जो करमचारी हैं वो लगातार अपनी मांगो को लेकर कई बार स्ट्राइक कर चुके हैं और एक बार फिर जो स्ट्राइक है MCD की वो शुरू हो गई है आज तीसरा दिन है और MCD के करमचारी हों का ये कहना है कि अगर उनकी मांगे नहीं मानी गई जिस पर वो लगातार स्ट्राइक करते आ रहे हैं चाहे वो EDYERS की मांगो चाहे वो कच्चे लोगों को पका करने की मांगो चाहे वो तनखा टाइम पर मिलने की मांगो अगर वो मांगे पूरी नहीं की जा सकती तो दिल्ली का हाल आने वाले दिनों में बद से बत्तर होता रहेगा दिल्ली से कैमरेपरशन राहूल दिक्षित के साथ रूफी जैदी जीवीजिया और ब्रिजेश हिजाला जानकारी देने के लिए ब्रिजेश मुशिक बात ये बताएं, ये MCD पर BJP का होल्ड है ये कहा जा रहा था कि जब BJP का होल्ड पूरी तरह से हो जाएगा BJP खुद ये कहती थी कि तब हम दिल्ली की तस्वीर बदल देंगे अब ये तस्वीर के ऐसे बदली जाएगी क्यों स्ट्राइक पर है ये करमचारी, क्यों नहीं इनकी बात सुनी जा रही है और कब तक ये हालात रहेंगे सेर उनकी मांगे पूरी कर भी जाएंगी सबसे बड़ी बात ये है कि कई-कई महीनों के बेतन इनके अब तक बकाया है इनके एरियास के बहुता हुए नीमिटी करड़ की सबसे बड़ी समस्या है इस तरह कि तमाम इसी मांगे है जिनको लेकर इससे पहले भी सफाई करमी पोड़ेक्ट करते रहे है और दुबारा फिर एक बार धरने पर बैथे हैं अपने काम से अलग है और जिसकी वज़े से इडियासी की हालात बेहद कराब होते जा रहे है कूरा सरकों पर पसरा पड़ा है और इसके बाद भी यही सवाल उट रहे थे प्रिजेश के बीजेपी का होल तो अगर हो जाता है MCD पर तो क्या ये इस तरह के मन मुटाफ नहीं देखने को मिलेंगे क्या काम प्रभावित नहीं होगा क्योंकि एक तरह अर्विंद केजरिवाल है जो इस बात को कहते हैं कि MCD हमारे अंडर में नहीं आता है लेकिन फंड कहां से दिया जाएगा क्योंकि सिदे सिदे MCD जिसके अंडर में आता है अगर वही नहीं इन चीजों को समझेगा तो पिर कहां से ये काम आगे बढ़ेगा जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद